कार, मकान और दुकान के कर्ज की किस्तें याद रखने वालों, कर्ज तो माँ बाप का भी है, ये बात और है कि वो जताते नहीं और ना ही पेनल्टी मांगते हैं। नमस्कार, मैं हूं Kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और aaj ka rashifal यानी कि 4 February के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आपको बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 4 February 2021 को गुरुवार है। आज के विशेष उपाय में हृदय का 2 तोला मांस, या ये बोल सकते हैं कि संसार में खाने के लिए सबसे सस्ती वस्तु क्या है, उसका मूल्य क्या है, इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। संवत 2077 का माघ कृष्ण पक्ष चल रहा है। आज सप्तमी तिथि है दोपहर के बारह बजकर के सात मिनट तक, उसके बाद में अष्टमी आरंभ हो जाएगी। स्वाति नक्षत्र है शाम को सात बजकर के चवालीस मिनट तक, उसके बाद में विशाखा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा और आज चंद्रमा तुला राशि में ही रहेंगे। अब बात करते हैं राहु काल की। आज दोपहर एक बजकर के तीस मिनट से लगा करके तीन बजे तक राहु काल रहेगा और राहु काल में प्राय को शुभ कार्य का आरंभ नहीं किया जाता है। लेकिन अब मैं जो मुहूर्त बता रहा हूँ, शुभ चौगड़ा मुहूर्त, उसमें सारे शुभ कार्य आरंभ किए जा सकते हैं। यह समय काल है प्रातःकाल सात बजकर के पच्चीस मिनट से लगा करके आठ बजकर के पचपन मिनट तक, फिर वापस दोपहर में दोपहर तीन बजे से लगा करके चार बजकर के पच्चीस मिनट तक। आइए अब बात करें यात्रा मुहूर्त की। आज के दिन पश्चिम दिशा और उत्तर दिशा में यात्रा करना सुखद है, सौभाग्यशाली है, या ये बोल सकते हैं आपका उद्देश्य पूरा होने लायक है। वहीं दक्षिण दिशा और आग्नेय दिशा, साउथ ईस्ट दिशा में दिशा शूल लगा रहेगा। ऐसी स्थिति में इस दिशा में यात्रा नहीं करनी चाहिए, बचना चाहिए। लेकिन यदि बहुत ज़्यादा आवश्यक है, जरूरी है, तो फिर दही खा करके यात्रा का आरंभ कर सकते हैं। ये दिशाशूल दोष का परिहार हुआ। आइए अब बात करें आज के शुभ ग्रह योगों की। आज सूर्योदय कालीन कुंडली में आश्रय योग, संख्या योग, रुचक महापुरुष योग, गज केसरी योग, अधम योग, चंद्रमंगल राजयोग, केंद्र त्रिकोण राजयोग का साथ मिलेगा। हर व्यक्ति की कुंडली में शुभ योग, अशुभ योग या मिश्रित योग होते ही हैं। ये अलग बात है कि उनको पता नहीं होता। ऐसी स्थिति में यदि आपके पास में अपनी राजयोग की कुंडली है तो आपके पास में पूरी पूरी लिस्ट होगी, या ये बोल सकते हो एक पूरी कुंडली होगी जिसमें राजयोगों की परिभाषा, शुभ योगों की परिभाषा, शुभ योगों का कैलकुलेशन और साथ ही साथ ये भी पता होगा इस शुभ योग की वजह से उसका फल आपकी ज़िंदगी में क्या पड़ेगा।
जीवन में एक बार ही कुंडली बनाने की आवश्यकता होती है तो वो कुंडली इतनी विस्तृत बनाए कि वो जीवन भर काम आए। जितने ज़्यादा शुभ योग, जितने ज़्यादा राजयोग, धन योग, उतना ही शानदार लाइफस्टाइल या उतनी ही बलवान कुंडली और उतना ही शानदार जीवन। यदि आप अपनी राजयोग की कुंडली बनवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क करना है। आपको घर बैठे हुए आपकी राजयोग की कुंडली प्राप्त होगी। आइए अब बात करें लाख रुपए की। एक कहावत है, कौन कौन को लेवे नाम, कंडा बिने पूरो गांव। तात्पर्य, कुछ समस्याएं ऐसी होती है जिनकी जड़ के रूप में लगभग पूरा जन समुदाय ही दोषी की भूमिका में होता है। मसलन अतिक्रमण की ही बात करें, हर मोहल्ले हर गली में जहां जिसे देखो उसी ने अपने घर या दुकान की हद अनाधिकृत तरीके से बढ़ा रखी है। ऐसे अवसरों पर इस कहावत का उपयोग होता है। आइए अब आरंभ करते हैं aaj ka rashifal 4 February 2021 के लिए। आरंभ करेंगे मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि से सेवंथ हाउस में दाम्पत्य सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से भी अधिमित्र तारा का 7 और अष्टवर्ग में 28 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 100% पॉजिटिव है। और ऐसी स्थिति में आज का दिन आपके लिए खुशी का दिन है, बहुत ज़्यादा खुश रहेंगे, प्रसन्न रहेंगे। जीवन साथी के साथ में अच्छा एटीट्यूड, अच्छा टाई अप, या ये बोल सकते हैं एक दूसरे के साथ में अच्छा समय बिताएंगे, उनसे कोई गेन भी प्राप्त हो सकता है। आज का दिन पूर्ण गृहस्थ सुख के लिए है, वाहन के सुख के लिए, सरकारी कार्यों से या सरकारी रिसोर्सेज से आपको फाइनेंशियल गेन हो सकता है, आपके कामकाज आगे बढ़ सकते हैं या आपको सरकारी अधिकारियों से मार्गदर्शन मिल सकता है, सपोर्ट मिल सकता है। अच्छे खाने पीने या पहनने से आज आप बहुत ज़्यादा खुश महसूस कर सकते हैं। और जिन लोगों को प्राचीन विद्याओं का, गूढ़ रहस्यों का ज्ञान की आवश्यकता है या जो जिज्ञासु प्रवृत्ति के लोग हैं, उनके लिए आज का दिन कुछ खास सीखने का दिन है। सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। जो पार्टनरशिप में काम करते हैं उनके लिए लेन देन में आज बहुत अच्छा दिन है या बहुत शुभ दिन है। और साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट से, रिसोर्सेज से गेन करने का भी आज बहुत अच्छा मौका मिलने वाला है। आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 1। अब बारी है वृषभ राशि की। आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार साधक तारा का 7 और अष्टवर्ग में 24 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना देता है। ऐसी स्थिति में आज के दिन आय और संपत्ति के लिए स्थिति शुभ है, धन और संपत्ति के लिए स्थिति शुभ है और साथ ही साथ स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन कुछ नया करने के लिए, चाहे वो एग्ज़ाम हो, चाहे वो इंटरव्यू हो, चाहे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो या किसी से मिलना हो, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा सफलतादायक है। जो वाद विवाद है उन वाद विवाद को निपटाने के लिए भी, उनमें शांति के लिए भी जो आज प्रयास करना चाहते हैं वो प्रयास लाभदायक रहेंगे, अर्थात शत्रु आज शांत होंगे।
आपका जो भी मेहनत है, जो भी प्रयास है, जो भी कामकाज है आपका, चाहे आप जॉब करते हैं तब भी और आप बिजनेसमैन हैं तब भी, आज का दिन उन्नतिदायक है। जो फाइनेंशियल गेन के लिए ट्राई करेंगे उनको वो गेन मिलेगा और जो स्पेकुलेशन से, फ्यूचर ट्रेडिंग से, जुए से, सट्टे से, गैम्बलिंग से, लॉटरी से, क्योंकि ये जो राशिफल है ये सिर्फ और सिर्फ भारत के लिए नहीं है, जो भी विश्व में वृष राशि के लोग हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ। इसलिए जब भी मैं जुए, सट्टे, गैम्बलिंग या लॉटरी की बात करता हूं तो दूसरी कंट्री में भी जहां पर ऑनलाइन लॉटरी चलती है और जहां पर ये सब लीगल है, मैं उनकी भी बात कर रहा हूं, तो उनको आज फ़ायदा मिलेगा, वाद विवाद में सफलता मिलेगी। आज कंपटीशन में, एग्जाम में, इंटरव्यू में आपको खास सफलता मिल सकती है और साथ ही साथ आज इन्वेस्टमेंट का बहुत अच्छा मौका भी है। नए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। आज का लकी कलर है ऑरेंज और आज का लकी नंबर है नंबर नाइन। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में शिक्षा और संतान भाव में चंद्रमा मौजूद है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार क्षेम तारा, कल्याणकारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट, ये कॉम्बिनेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। 67 परसेंट से ज़्यादा 75 परसेंट तक ये चंद्रमा आपको पॉजिटिविटी देगा, 25 परसेंट फिर भी आपको मायूसी मिल सकती है। ऐसी स्थिति में आज स्पेशली जो लोग मेंटली प्लानिंग में ज़्यादा रखते हैं या जिन लोगों का बुद्धिबल का काम ज़्यादा है, चाहे आप सॉफ्टवेयर से संबंधित हैं, चाहे आप कंप्यूटर से संबंधित हैं, चाहे आप कोई न कोई ऐसे कामकाज से संबंधित जो मार्केटिंग का काम है या बोलने का काम है, उसमें आपको ज़्यादा सफलता मिल सकती है। राशि से पांचवा चंद्रमा जब भी हो इन्वेस्टमेंट से बचना चाहिए। जुए, सट्टे, गैम्बलिंग में, लॉटरी में कोई फायदा नहीं मिलेगा, उल्टा पैसा वेस्ट हो जाएगा। और साथ ही साथ मोह जाल से बुरी आसक्ति के समय में या दुर्भावनावश किसी से मिलने जा रहे हैं, फायदा उठाने जा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आप शिकार हो सकते हैं ट्रैप का अर्थात साजिश का शिकार हो सकते हैं, बदनामी हो सकती है। ऐसी स्थिति में आपको पहले ही वार्न कर रहा हूं कि आपको बचना चाहिए। स्टूडेंट को एजुकेशन में ऑब्स्टिकल्स का सामना करना पड़ सकता है और या फिर संतान से आप दुखी हो सकते हैं, संतान की असफलता से दुखी हो सकते हैं या संतान के जो भी क्रियाकलाप है, गैर जिम्मेदाराना व्यवहार है, उससे चिंताग्रस्त हो सकते हैं, दुखी हो सकते हैं। शारीरिक रूप से आज आप जॉइंट्स पेन से या गठिया से परेशान रहेंगे। यात्रा में आपके ऑब्स्टिकल्स आएंगे या यात्रा में उद्देश्य पूरा होने में व्यवधान आएंगे, लेकिन अल्टीमेटली आप बुद्धिबल से वो प्रॉब्लम का समाधान भी निकाल लेंगे। तो आज के दिन जो भी दिमाग वाला काम है, जो प्रोफेशनल्स हैं, उनके लिए आज बेहतरीन दिन है। लेकिन जो बिजनेसमैन हैं, जो इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनको आज बहुत सावधान होकर के कामकाज करना चाहिए। आज का लकी कलर है व्हाइट कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फोर।
आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है, लेकिन ये चंद्रमा सुख देता नहीं है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार मित्र तारा का सात और अष्टक में 26 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67 परसेंट आपका बचाव करने वाला, लेकिन 33 परसेंट फिर भी दुख देने वाला बना देता है। राशि से फोर्थ चंद्रमा जब भी होगा, व्यक्ति अपनों से ही वैर विरोध करेगा, मानसिक क्लेश हो जाएगा या कलह हो जाएगा और उत्तेजना वश गुस्से में आकर के, फ्रस्ट्रेशन में आकर के बहुत अपशब्दों का इस्तेमाल करेगा। और जो काम धंधे वाले लोग हैं उनको भी काम धंधे में ऑब्स्टिकल्स आएंगी, उनका मूड भी उखड़ा रहेगा, बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आएगा और ऐसे में वो गुस्सा स्टाफ पर निकल सकता है या कोई ना कोई ऐसा क्लाइंट आ जाए या कोई ग्राहक आ जाए उस पर आपका गुस्सा निकल सकता है। ऐसे में आपके बिजनेस के ऊपर इसका असर पड़ेगा। आपको बहुत ज़्यादा अपने ऊपर कंट्रोल रखने की आवश्यकता है। आज के दिन फाइनेंशियली गेन की जगह आपका पैसा ज़्यादा खर्च हो सकता है, पैसा फंस सकता है, नुकसान हो सकता है, सामान चोरी हो सकता है या सामान खो सकता है, आप रख करके भूल भी सकते हैं। जो रिलेशनशिप में है उन लोगों के लिए आज का दिन अच्छा नहीं है। मान सम्मान में कमी, अपमान की स्थिति आ सकती है। शारीरिक रूप से भी आज पीड़ादायक दिन है। ऐसी स्थिति में आपको अपनी स्थिति पर ध्यान रखना चाहिए, अपनी बोलचाल पर या अपनी जीभ पर कंट्रोल करना चाहिए। आज का लकी कलर है ग्रे कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का सात और अष्टक वर्ग में 28 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% पॉजिटिव और 33% वीक बना देता है। और वीकनेस आती है नक्षत्र तारा सिद्धांत में वध तारा होने से। 67% पॉजिटिविटी में फाइनेंशियल गेन, इन्वेस्टमेंट से लाभ या सुख वाली स्थिति में, सम्मान वाली स्थिति में, नेम फेम वाली स्थिति में, पराक्रम में इंप्रूवमेंट आएगा, वृद्धि होगी। हर सेक्टर में सब मिलाकर के दिन शुभ होगा और वहां पर आपको सफलता मिलेगी। आप खुद बहुत ज़्यादा प्रसन्न रहेंगे, कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। संतान के साथ में, जीवन साथी के साथ में, अपने पेरेंट के साथ में लगाव वाली स्थिति आएगी और हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी। हाउस वाइफ्स के लिए भी आज का दिन बहुत ज़्यादा शुभ है। आप जो भी आज जो भी घर में कामकाज करेंगी, जो कुछ भी पकाएंगी खाना, उसमें आपको एप्रिसिएशन मिलेगा। या ये हो सकता है कि आज आपका दिन अच्छा है, इसलिए जो कुछ भी पकाएंगे वो स्वादिष्ट होने वाला है। आज का लकी कलर है पिंक कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार क्षेम तारा, कल्याणकारी तारा का साथ शुभ है। अष्टक वर्ग में 21 डॉट ये शुभ है। ऐसी स्थिति में ये चंद्रमा 75% पॉजिटिव और 25% वीकनेस देगा।
आज का दिन जो भी प्रयास करेंगे, जो भी मेहनत करेंगे, चाहे वो धन और संपत्ति के लिए, प्रॉपर्टी के लिए, अपने परिवार के लिए, उसमें सफलता मिलेगी। ये हो सकता है कि आपके परिवार में से कुछ लोग असंतुष्ट रह जाएं, तो हर व्यक्ति संतुष्ट हो जाए ये जरूरी नहीं है और आप संतुष्ट किसी को कर भी नहीं सकते। अपने कामकाज को लेकर के, अपनी जॉब को लेकर के आप कहीं ना कहीं चिंतित रहेंगे, विवादों से सामना हो सकता है और बहुत से मामलों में बहुत ज़्यादा एफर्ट करने पर ही काम आगे सरकेगा। इसलिए इजी सक्सेस की बातें आज के दिन नहीं सोचनी है। जहाँ तक संभव हो झगड़े टंटों से नुकसान हो सकता है, इसलिए दूर ही रहिए, अन्यथा पैसों का नुकसान हो सकता है। संतान या फिर अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर के, बीमारी को लेकर के परिवार में दुख की स्थिति आ सकती है। स्टूडेंट के लिए आज का दिन विशेष रूप से सावधानी का है। अपने फ्रेंड सर्कल में से फिल्टर करना सीखिए, कौन सही है और कौन गलत है, कौन आपका टाइम वेस्ट कर रहा है और कौन आपको सपोर्ट कर रहा है, ये जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। आज का लकी कलर है व्हाइट कलर और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि से फर्स्ट हाउस में राशि भाव में ही चंद्रमा विराजमान है, ये बहुत ज़्यादा सुखद स्थिति मानी जाती है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार साधक तारा का सात और अष्टम में थर्टी थ्री डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना देता है। और ऐसी स्थिति में आप जो भी आज कामकाज करेंगे, जो भी एफर्ट करेंगे, जो भी आपका कैरियर है, उसमें आपको सुख सुविधाएं मिलेगी, गेन के मौके मिलेंगे, नेम फेम बढ़ेगा, एप्रिसिएशन बढ़ेगी और साथ ही साथ आरामदायक ढंग से आपका कामकाज होगा। एंटरटेनमेंट की वस्तुएं या ऐशो आराम की वस्तुएं मिल सकती है। अच्छा खाना पीना, दाम्पत्य सुख में स्थिति आज बहुत ज़्यादा बलवान है और जो यंगस्टर्स है वो भी अपोजिट जेंडर के फ्रेंड के साथ में अच्छा समय स्पेंड करेंगे। धन और संपत्ति का सुख आज आपको बहुत बेहतरीन मिलेगा या कोई न कोई ऐसी डील हो सकती है जो आपके लिए सपना थी। अच्छा वाहन, मान सम्मान, कहीं न कहीं से गिफ्ट मिलना और सारे सांसारिक सुख मिलना आज के दिन आपको नसीब होने वाला है। सुख सुविधा में वृद्धि होने वाली है। आज का लकी कलर है पर्पल कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ फल नहीं देता है, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार अधिमित्र तारा का साथ जो कि शुभ है और अष्टक में 45 डॉट, ये भी स्थिति शुभ है। ऐसी स्थिति में राशि से बारहवां चंद्रमा होने के बावजूद भी 67% आपका बचाव होगा, 33% ही आपको दुख भोगना पड़ेगा। और ऐसी स्थिति में आज के दिन मानसिक रूप से परेशान हो सकते हैं। कोई न कोई चिंता आपको अंदर ही अंदर खाई जाएगी। जो कुछ आपने गलत किया है वो बार बार आपकी आंखों के सामने आएगा और आपको अपनी भूल का पश्चाताप होगा।
आप अंदर से डरे हुए रह सकते हैं। आज आपको फाइनेंशियली लॉस होने की स्थितियाँ ज़्यादा है या आपको पैसा बहुत ज़्यादा खर्च करना पड़ेगा अपने आप को संतुष्ट रखने के लिए। महिलाओं पर आज एक्सपेंसेस ज़्यादा हो सकते हैं, चाहे वो महिलाएँ आपकी फ्रेंड सर्कल में हो या अपने घर की हो, चाहे वो माताजी हो, चाहे वो बहन हो, चाहे वो दादी हो, जो भी घर के सम्माननीय सदस्य हैं, महिलाएँ हैं, उन पर एक्स्ट्रा खर्च हो सकता है, चाहे वो बीमारी पर खर्च हो। राशि से ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा व्यर्थ खर्चा भी करेगा, व्यर्थ में परेशान भी करेगा और कोई न कोई दुर्घटना या चोट से सामना भी हो सकता है। हेल्थ में भी आपको कुछ डाउन ट्रेंड दिखाई देगा। जो भी खाना पीना होगा वो भी आपको पसंद नहीं आएगा और यदि आज आप यात्रा करना चाहते हैं तो यात्रा में दुख मिलेगा, असुविधा मिलेगी या सामान का लॉस होगा। नींद आज बहुत कम आएगी और ऐसी स्थिति में थोड़ा सा ध्यान करने का प्रयास करें या अपनी राशि का जो मंत्र है उस मंत्र का जाप करें, राहत मिलेगी। आज का लकी कलर है पीच कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस में लाभ भाव में चंद्रमा मौजूद है, बहुत ज़्यादा शुभ स्थिति है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से भी संपत तारा का साथ मिल रहा है और अष्टक वर्ग में 26 डॉट है। ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना देता है। ऐसी स्थिति में आपकी राशि का अधिपति बृहस्पति भी राशि से सेकंड हाउस में धन भाव में बहुत ज़्यादा सुखद स्थिति है। जो चंद्रमा है राशि से इलेवेंथ हाउस में बहुत स्पीडली गेन कराएगा। राशि से फिफ्थ हाउस में मंगल है, वो मंगल जो कि फिफ्थ हाउस के लॉर्ड है, त्रिकोण के अधिपति हैं। ऐसी स्थिति में भी काफ़ी हद तक आज आपके लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अनएक्सपेक्टेड गेन की गुंजाइश है। फाइनेंशियल गेन, और वो वो गेन भी इन्वेस्टमेंट में गेन हो सकता है, शेयर के थ्रू, कमोडिटी के थ्रू। आज का दिन बहुत शानदार गेन हो सकता है। आपको टिप मिल जाए या जानकारी मिल जाए या कोई न कोई आपके साथ वाले कलीग्स ही आपको सपोर्ट करें, ऐसी स्थिति में आज के दिन बेहतरीन गेन की संभावना है। अपना खुद का पैसा पाने के लिए, उधार दिया हुआ पैसा वसूलने के लिए, मनी कलेक्शन के लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा बेटर है। स्वास्थ्य में आज सुधार देखने को मिलेगा। जो विरोधी हैं वो आज आपका सामना नहीं कर पाएंगे या आप उन पर बहुत अच्छा कंट्रोल करेंगे। जो आज यात्रा करना चाहते हैं उनको यात्रा से बेहतरीन लाभ मिलने वाला है। अविवाहित लोगों के लिए विवाह की बातें चल सकती है और साथ ही साथ आज के दिन आपके फ्रेंड सर्कल का या रिश्तेदारों का घर में आगमन हो सकता है विशेष उद्देश्य के कारण। आज का लकी कलर है पिंक कलर और आज का लकी नंबर है नंबर एट। आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में कर्म भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार विपत तारा का साथ मिल रहा है जो कि शुभ नहीं है। अष्टक वर्ग में 26 डॉट ये सपोर्ट कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में 67% ये सिचुएशंस आपके लिए पॉजिटिव है, 33% आपको वीकनेस देखनी पड़ेगी, मायूसी देखनी पड़ेगी।
राशि से फर्स्ट हाउस में शनि विराजमान होना स्वराशि का पंच महापुरुष में से एक शश योग का निर्माण करता है। फोर्थ हाउस में मंगल का स्वराशि में विराजमान होना रोचक महापुरुष योग का साथ दे रहा है। ऐसी स्थिति में सिचुएशंस काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट है या काफ़ी ज़्यादा बलवान है। आज के दिन आपके प्रयासों से, आपके कामकाज से, आपके कैरियर में इंटरेस्ट लेने से आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, सुखी होंगे, सफलताएं मिलेंगी या नई योजनाएं बन सकती है और नई योजनाओं में उत्साहवर्धन होगा, अर्थात बहुत ज़्यादा आपको खुशी महसूस होगी कि इतना बड़ा काम मैं करने वाला हूँ। जो भी लोग जनता के बीच में जाना चाहते हैं, राजनीति के क्षेत्र में, एनजीओ के क्षेत्र में, समाज कल्याण से संबंधित काम करने वाले लोग हैं या इंश्योरेंस या फिर मार्केटिंग टीम का हिस्सा हैं, उनको आज जन व्यवहार में जनता से संपर्क में सफलता मिलेगी। नए सामाजिक संबंध बनने से भी आपका उत्साहवर्धन होगा या आपका कामकाज बढ़ेगा। जो अपनी प्रॉपर्टी को बेचने के लिए निकाले हुए हैं उनके लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा बेटर है। नौकरी में भी इंप्रूवमेंट के योग बनेंगे या कोई न कोई आपको आइडिया दे सकता है आगे बढ़ने के लिए। और साथ ही साथ जो पूजा पाठ वाले लोग हैं, आस्तिक लोग हैं, धार्मिक लोग हैं, उनके लिए आज बहुत अच्छी अनुभूति या इष्ट सिद्धि का अवसर है। आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से नाइन्थ हाउस में भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से विपत तारा का सात और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी फाइव डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 50% पॉजिटिव और 50% वीक बना देता है। ऐसी स्थिति में रेशियो आधा आधा है। आज के दिन मन में अशांति या हेल्थ प्रॉब्लम, संतान की चिंता या संतान से मतभेद, संतान से वाद विवाद या संतान के प्रयासों से खुश नहीं होना, ऐसी स्थितियां हो सकती है। जो गवर्नमेंट सर्वेंट है उनको गवर्नमेंट की योजनाओं से, गवर्नमेंट से कोई भयभीत रहने की स्थिति आ सकती है। जो बिजनेसमैन लोग हैं उनके लिए व्यवसाय में कोई आज संतुष्टि प्रदान स्थिति नहीं है, लेकिन आपको कल दोपहर को बारह बजकर के पैंतालीस मिनट के बाद में स्थितियां काफ़ी ज़्यादा बेटर है और वो काफ़ी ज़्यादा जो बेटर स्थिति है और वो बेहतरीन स्थिति अगले चार दिन के लिए आपको निरंतर मिलती रहेगी। और ऐसी स्थिति में आप प्लानिंग कर सकते हैं शॉर्ट टर्म गेन के लिए, चाहे वो शेयर से हो, कमोडिटी से हो, इन्वेस्टमेंट से हो, स्पेकुलेशन से हो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि ये जो चार दिन आने वाले सक्सेस के आने वाले हैं, इसका फ़ायदा आपको कैसे उठाना है। आज के दिन जो भी आप बिजनेस करना चाहते हैं, लेन देन करना चाहते हैं, सावधान रह करके एक्स्ट्रा अलर्ट होकर के कामकाज करेंगे तो ज़्यादा बेटर है। भाग्य भाव का चंद्रमा व्यक्ति को दान धर्म में एक्सपेंसेस कराता है, उसकी रुचि, उसकी आस्था धार्मिकता में, आस्था में या धर्म के प्रति ज़्यादा होती है, लेकिन वो व्यक्ति पेट से संबंधित जो परेशानियां हैं उसका शिकार भी होता है। ऐसी स्थिति में खाने पीने पर कंट्रोल रखना ज़्यादा जरूरी है। आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री।
आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह चंद्रमा शुभ तो नहीं माना जाता। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार संपत तारा का सात और अष्टक में 24 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67 परसेंट आपको सपोर्ट करेगा, बचाव करेगा, लेकिन 33 परसेंट फिर भी आपको फेस करना पड़ेगा मारक चंद्रमा के फल को। और ऐसी स्थिति में आज का दिन परेशानी में या कलह क्लेश में जा सकता है, चोट या दुर्घटना का सामना हो सकता है, या खराब स्वास्थ्य से आप दुखी हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं, और स्पेशली पेचिस या हिस्टीरिया से संबंधित ज़्यादा तकलीफें आ सकती है। जो लोग एंटिक का काम करते हैं, हैंडीक्राफ्ट का काम करते हैं, पुरातत्व से संबंधित कोई काम करते हैं, उन लोगों को बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी मिलेगा या गेन की स्थिति भी आएगी। बाहरी संबंधों से आपको सहायता मिलेगी, आउटसाइड रिसोर्सेज आपको कहीं ना कहीं सपोर्ट करेंगे। लेकिन आज घर और परिवार में आपको कुछ तनावपूर्ण संबंधों का सामना करना पड़ सकता है, स्पेशली को ससुराल वाले आ गए मेहमान बनकर या आपको ससुराल वालों के यहाँ जाना पड़े, उस स्थिति में कुछ न कुछ ऐसी स्थितियों का निर्माण होगा जो तनाव देगी, जो आपको कंफ्यूज भी करेगी, स्ट्रेस भी देगी और आपको गुस्सैल भी बनाएगी। लेकिन छोटी सी बात पर या छोटे से कोई चीज़ के लिए गुस्सा करके आप अपनी इमेज खराब मत कीजिएगा। अगर अच्छा लगता है तो वहाँ रुकिए, नहीं अच्छा लगता है तो कोई बात नहीं, साइड में हो जाएगी। आज का दिन आपके लिए कष्टकारक दिन है, पीड़ा का दिन है, अपमान का भी दिन है। बहुत बार आपको मैच्योरिटी दिखाते हुए अपमान का घूंट पीना पड़ सकता है, वो पी लेना चाहिए, अच्छा रहता है। आज का लकी कलर है ब्राउन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। संसार में सबसे सस्ती वस्तु खाने की क्या है? मगध सम्राट बिंदुसार ने एक बार अपनी सभा में पूछा, देश की खाद्य समस्या को सुलझाने के लिए सबसे सस्ती वस्तु क्या है? मंत्रिपरिषद अन्य सदस्य सोच में पड़ गए। चावल, गेहूँ, ज्वार, बाजरा, इन सभी में तो बहुत मेहनत के बाद ही मिलता है, और वह भी तब जब प्रकृति का प्रकोप नहीं हो। ऐसी स्थिति में, ऐसे हालात में अन्न तो सस्ता हो ही नहीं सकता। तब शिकार का शौक पालने वाले एक सामंत ने कहा, राजन, सबसे सस्ता खाद्य पदार्थ मांस है। इसे पाने में मेहनत कम लगती है और पौष्टिक वस्तु खाने को मिल जाती है। सभी ने इस बात का समर्थन किया, लेकिन प्रधानमंत्री चाणक्य चुप थे। तब सम्राट ने उनसे पूछा, आपका इस बारे में क्या मत है? तो चाणक्य ने कहा, मैं अपने विचार कल आपके समक्ष रखूँगा।
रात होने पर प्रधानमंत्री उस सामंत के महल पहुंचे। सामंत ने द्वार खोला। इतनी रात गए प्रधानमंत्री को देख करके घबरा गया। प्रधानमंत्री ने कहा, शाम को महाराज एकाएक बीमार हो गए। राजवैद्य ने कहा है कि किसी बड़े आदमी के हृदय का दो तोला मांस मिल जाए तो राजा के प्राण बच सकते हैं, इसलिए मैं आपके पास आया हूं, आपके हृदय का सिर्फ दो तोला मांस लेने आया हूं और इसके लिए आप राजकोष से एक लाख स्वर्ण मुद्राएं ले लें। यह सुनते ही सामंत के चेहरे का रंग उड़ गया। उसने प्रधानमंत्री के पैर पकड़ करके माफी मांगी और उल्टे एक लाख स्वर्ण मुद्राएं देकर के कहा, इस धन से वह किसी और सामंत के हृदय का मांस खरीद ले। अब प्रधानमंत्री बारी बारी सभी सामंतों, सेना के अधिकारियों के यहाँ पहुंचे और सभी से उनके हृदय का दो तोला मांस मांगा, लेकिन कोई भी राजी नहीं हुआ। उल्टे सभी ने अपने बचाव के लिए प्रधानमंत्री को एक लाख, दो लाख, पांच लाख तक स्वर्ण मुद्राएं दे दी। इस प्रकार करीब दो करोड़ स्वर्ण मुद्राओं का संग्रह करके प्रधानमंत्री सवेरा होने से पहले वापस अपने महल पहुंचे और समय पर राज्यसभा में प्रधानमंत्री ने राजा के समक्ष दो करोड़ स्वर्ण मुद्राएं रख दी। सम्राट ने पूछा, यह सब क्या है? तब प्रधानमंत्री ने बताया कि दो तोला मांस खरीदने के लिए इतनी धनराशि इकट्ठी हो गई है, फिर भी दो तोला मांस नहीं मिला है। राजन, अब आप स्वयं विचार करें कि मांस कितना सस्ता है, जीवन अमूल्य है। हम यह न भूलें कि जिस तरह हमें अपनी जान प्यारी है, उसी तरह सभी जीवों को भी अपनी जान उतनी ही प्यारी है, लेकिन वो अपना जान बचाने में असमर्थ है और मनुष्य अपने प्राण बचाने के लिए हर संभव प्रयास कर सकता है, बोल करके, रिझा करके, डरा करके, रिश्वत दे करके, इन सभी कारणों से। और पशु ना तो बोल सकते हैं, ना ही अपनी व्यथा बता सकते हैं, और बस इसी कारण उनसे जीने का अधिकार छीन लिया जाता है। शुद्ध आहार शाकाहार, मानव आहार शाकाहार इसीलिए कहा जाता है। नेचर ने, प्रकृति ने आपको खाने पीने के लिए बहुत सी वस्तुएं दी है, इसलिए जितना हो, जितना संभव हो शाकाहार पर रहें, वो ज़्यादा आपकी शरीर के लिए भी, आपके मानसिकता के लिए भी शुभ है, सही है। ये तो था aaj ka rashifal और आज का विशेष उपाय या आज की विशेष सीख, आज की विशेष जानकारी जो आप समझें। इस समय काल में महामारी और महामंदी को देखते हुए आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण अपने घर बैठे करवा सकते हैं। चाहे कोई भी समस्या हो, कोई बहुत बड़ी डेयरिंग करनी हो, कोई बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर में जाना हो, कोई नया व्यवसाय आरंभ करना हो, चाहे विवाह की बात हो, चाहे संतान की बात हो, संतान के कैरियर की बात हो, बहुत सी समस्याएं हैं, बहुत सी जिज्ञासाएं हैं, बहुत से सपने हैं, उनको साकार करने के लिए कौन सा रास्ता आपके लिए सबसे सही होगा और आपकी लाइफ का सबसे उत्तम समय कौन सा है, यह सब कुछ आप जान सकते हैं अपनी जन्म कुंडली के माध्यम से।
और अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण कराने के लिए आपको अपॉइंटमेंट फिक्स कराना होता है और अपॉइंटमेंट लेने के लिए स्क्रीन पर जो नंबर है उन पर संपर्क करिए। हमारी टीम के मेंबर आपका अपॉइंटमेंट लेने में और बात कराने में बहुत मददगार साबित होंगे। उनसे भरसक जो भी होगा वो आपकी सहायता करेंगे। आने वाले समय में छः, सात और आठ February को मैं दिल्ली में रहूंगा। जो भी मिलना चाहते हैं वो प्रायर अपॉइंटमेंट लेकर के मिल सकते हैं। आज इस एपिसोड को यहीं पर समाप्त करते हैं। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। आप सभी अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।